Hello everyone, welcome to my YouTube channel. तो CPET रिलेटेड सारे लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए आप चाहो तो हमारा telegram group को Join कर सकते हैं, लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। सो आने वाले CPET के जो भी अपडेट रहेंगे आप लोगों को ग्रुप में मिल जाएगा, तो एक बार ग्रुप को जरूर चेक कीजिएगा। सो फाइनली आप लोगों का CPET ZOOLOGY का एंट्रेंस ओवर हो चुका है और आप लोगों को जो भी बेस्ट देना था आप लोगों ने दे दिया है। अब रिजल्ट का वेट करेंगे और इसके बाद वाले वीडियो में हम CPET ZOOLOGY का कटअप कितना जाने वाला है उसके ऊपर डिस्कस करेंगे, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिएगा, ठीक है। और ये वीडियो अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए, जो लोग CPET ZOOLOGY exam दिए थे, अपीयर किए थे, तो उनके साथ भी शेयर कीजिए। और वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर कीजिएगा, ठीक है। और ये वीडियो में मैं बता दूं थोड़ा सा लेट हो गया क्योंकि मुझे क्वेश्चन लेट में मिला, साथ में मैं चाहता था कि आप लोग जो भी मैं आंसर या फिर एक्सप्लेनेशन बताऊँ वो पूरा एक्यूरेट हो, और ये पी पी टी भी बनाने में थोड़ा टाइम चला गया, इसीलिए मैं सभी के लिए माफ़ी चाहूँगा। और ये वीडियो मैं सजेस्ट करूँगा पूरा जरूर देखिए, और वीडियो पसंद आए तो आप लोग क्या करना है जानते हैं, ठीक है। तो इसके साथ मैं ये भी मेंशन करूंगा कि आपको मैं बताना चाहूँगा जो मैंने CPET ZOOLOGY के लिए प्रिपरेशन प्लेलिस्ट बनाया था ना, उसमें आप लोग देखने जाओगे कितने सेवेंटी में से कितने क्वेश्चन आप लोगों का रिपीट हुआ है। साथ में कुछ क्वेश्चन तो ऐसे भी हैं जो मैंने करवाया था उसी के आसपास के एरिया में भी क्वेश्चन आए हैं, ठीक है। इसीलिए मैंने बार बार बोला कि आप लोगों का जो भी CPET का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है उसको आप लोग अच्छे से देखो और उसके आसपास क्वेश्चन को भी प्रैक्टिस करो, ठीक है। कोई बात नहीं, आप लोग अभी हम आंसर की और उसका एक्सप्लेनेशन देखेंगे। तो आप लोगों ने भी बहुत सारा कमेंट्स किया था, तो चलिए शुरू करते हैं, देखते हैं, ठीक है। मैं स्टार मार्क कर दूंगा कौन सा कौन सा मैं किया हूँ। पहले पहला question, epithelial tissue are always found immediately adjacent to connective tissue because, आप लोग देखे होंगे एपिथेलियल टिश्यू हमेशा पाया जाता है adjacent adjacent to connective tissue, connective tissue के पूरा पास में लगा होके रहता है। क्यों? क्योंकि उसके पास ब्लड वेसल नहीं होता, या फिर can make the exchange with blood, blood के साथ एक्सचेंज एक्सचेंज कर सके फॉर सर्वाइवल एंड फंक्शन, या फिर नो एक्स्ट्रा सेलुलर मैट्रिक्स के वजह से, या फिर बोथ ए एंड बी। सो इसका राइट आंसर होगा वो बोथ ए एंड बी, क्योंकि एपिथेलियल टिश्यू के पास ना ब्लड वेसल्स होता है और ना मतलब ब्लड वेसल्स होता है, और ये क्या करता है एक्सचेंज करने के लिए ब्लड के साथ जो भी मटेरियल एक्सचेंज करने के लिए वो उसके पास रहता है, क्योंकि आप लोग जानते हैं ब्लड क्या है, फ्लूइड कनेक्टिव टिश्यू। तो इसके लिए उसके सर्वाइवल, ये सर्वाइवल और फंक्शन के लिए, ठीक है। सो, ये हमारा होगा राइट आंसर डी, ठीक है। उसके बाद देखिए ये वाला क्वेश्चन आया था, रिपीट हुआ था। उसके बाद देखिए a series of functional changes that causes a sperm tail to beat more vigorously more vigorously, ठीक है, बीट करता है more vigorously and prepare its plasma membrane to fuse with the oocyte plasma membrane is called. उसे क्या कहा जाता है, मतलब एक ऐसा स्टेज आता है फर्टिलाइजेशन में जहां पे स्पर्म का टेल क्या करता है बहुत खतरनाक स्पीड से विगोरसली बीट करता है, क्योंकि उसका अपना प्लाज्मा मेम्ब्रेन को वो उस साइड के प्लाज्मा मेम्ब्रेन के साथ फ्यूज करवा सके। तो उस प्रोसेस को क्या कहते हैं, फर्टिलाइजेशन, इंप्लांटेशन, कैपेसिटेशन, सिनगैमी। देखिए इसको आप लोग क्या कैसे आंसर करेंगे, सिनगैमी तो बिल्कुल नहीं होगा, फर्टिलाइजेशन तो ये पूछा ही नहीं, इंप्लांटेशन तो एम्ब्रियो फॉर्मेशन के बाद होता है ना, तो बचा क्या, कैपेसिटेशन। सो राइट आंसर है कैपेसिटेशन। हालांकि ये टेक्निक मैंने आपको बताया था स्ट्रेटेजिक वीडियो में कि किस तरह से आप लोग एलिमिनेशन टेक्निक से भी आंसर कर सकते हो, क्योंकि आप लोगों का नेगेटिव मार्किंग है ही नहीं।
और फिर भी आप लोग ये भी जान लो, मैं बता दूं इसका भी राइट आंसर बताओ, इसके ऊपर थोड़ा बताओ। कैपेसिटेशन होता है क्या, जब स्पर्म क्या करता है ना, एक मतलब चेंज करवाता है, undergo a change in motility pattern, उसके मोटिलिटी पैटर्न में चेंज करवाता है, मोटिलिटी पैटर्न में, ठीक है, जो उसका टेल का पैटर्न, जो मूवमेंट पैटर्न है उसमें चेंज करवाता है, जिसको कहा जाता है hyper hyper activation. Hyper activation, जहां पे वो अपना पूंछ को इतना विगरोसली मतलब मूव करवाता है, बीट करवाता है, ताकि वो अपना प्लाज्मा मेम्ब्रेन को फ्यूज करवा सके उस साइड के प्लाज्मा मेम्ब्रेन के साथ, उसको कैपेसिटेशन और हाइपर एक्टिवेशन भी कहते हैं। चलते हैं next question, at a gap junction, ये वाला क्वेश्चन आया था, देखिएगा। At a gap junction neighbouring cells are connected by membrane protein called. तो गैप जंक्शन दो नेबरिंग सेल में जो गैप जंक्शन होते हैं वो कनेक्टेड होते हैं प्लाज्मा मेम्ब्रेन में, मतलब प्लाज्मा में उनका दोनों प्लाज्मा में एक कनेक्टिंग प्रोटीन के साथ रहता है, उस प्रोटीन का नाम क्या था, connexin, connexon, glycophorin, none of the above. मैं यहाँ पे आप लोग के रेफरेंस के लिए डायग्राम भी रखा हूँ, थोड़ा सा देख लेते हैं। उसका राइट आंसर है कनेक्शन, ठीक है। देखिए ये रहा, मान लीजिए ये एक सेल का प्लाज्मा मेम्ब्रेन है, ब्लू कलर का एक जो ऊपर में है और नीचे में दूसरा सेल का प्लाज्मा है, और ये आपस में कनेक्ट है with the help of connection, ठीक है। उसके बाद चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, मैं कहीं कहीं पे आप लोगों को रेफरेंस के लिए डाल भी दिया हूँ। उसके बाद देखिए question number four, approximately how long after fertilization does implantation of an embryo usually occur. मतलब फर्टिलाइजेशन के बाद एम्ब्रियो का इम्प्लांटेशन करने के लिए कितना टाइम लगता है अप्रोक्सीमेटली, तीन week, about six days, one day, about three days. इसका राइट आंसर है about six to ten days लगता है इम्प्लांटेशन इम्प्लांटेशन करने के लिए, ठीक है, एंडोमेट्रियम में। उसके बाद चलते हैं next question, which bone cell, ये एक रिपीट हुआ है, मैंने ऑस्टियोक्लास्ट, ऑस्टियोसाइट, ऑस्टियोब्लास्ट के ऊपर बताया था। तो देखिए which bone cells are bone building cell, इनमें से कौन सा बोन सेल है जो कि बोन बिल्डिंग के लिए मदद करता है या फिर बोन बिल्डिंग सेल कहा जाता है, ऑस्टियोक्लास्ट, ऑस्टियोजेनिक सेल, ऑस्टियोसाइट्स या फिर ऑस्टियोब्लास्ट। इसका राइट आंसर है ऑस्टियोब्लास्ट। ये होते हैं बोन फॉर्मिंग सेल या फिर बोन बिल्डिंग सेल, लेकिन जो ऑस्टियोसाइट्स होते हैं ना, ये पाए जाते हैं मैच्योर बोन में, ठीक है, मैच्योर बोन में पाया जाता है। और ऑस्टियोक्लास्ट क्या है जानते हैं, ऑस्टियोक्लास्ट है आप लोग, ये क्या करता है, ब्रेक डाउन करता है एंड रीअब्जॉर्ब बोन को करता है, ठीक है, वो ऑस्टियोक्लास्ट का काम है। यहाँ पे हमारा राइट आंसर होगा ऑस्टियोब्लास्ट। उसके बाद चलते हैं next, supporting cells in nervous tissue are called. Supporting tissue cell nervous tissue में क्या बोला जाता है उसको, न्यूरोग्लिया, न्यूरॉन्स, कैडेथ्रिन, मेसेनकाइमा, उसे कहा जाता है न्यूरोग्लिया। तो इसके ऊपर थोड़ा बता दूं, ये जो आप लोगों का न्यूरोग्लिया है ये बना रहता है आपका cluster of cluster of glial cell, glial cell से बना रहता है, ठीक है, गिलियल सेल से बना रहता है। इसका काम है न्यूरॉन को प्रोटेक्ट करना। न्यूरॉन क्या होता है आप लोग जानते हो ना, fundamental unit of brain, brain का फंडामेंटल यूनिट, इसी को क्या करता है, प्रोटेक्शन, प्रोटेक्शन और सपोर्ट प्रोवाइड करता है, सपोर्ट। इसके लिए आप लोग का कौन है, न्यूरोग्लिया, जो बना रहता है गिलियल सेल से। उसके बाद चलते हैं next question, a sprinter would experience muscle fatigue sooner than a marathon runner due to. एक स्प्रिंटर सबसे जल्दी मसल फैटिग फील करता है मैराथन रनर के मुकाबले। तो इसका रीजन क्या है? स्प्रिंटर क्या होते हैं जानते हैं ना, जो छोटे छोटे रेस को जल्दी कंप्लीट करते हैं, जल्दी दौड़ के कंप्लीट करते हैं। और मैराथन रनर क्या होता है, जो बड़े बड़े रेस को, बड़े बड़े जो आप लोगों का डिस्टेंस होता है उसको अपना हिसाब से रनिंग करके कंप्लीट करते हैं। जो, जो स्प्रिंटर होते हैं छोटे रेस को जल्दी कंप्लीट करते हैं और मैराथन रनर एक एवरेज स्पीड से कंप्लीट करते हैं। तो उनको ये रहा उनके बीच का डिफरेंस। अब यहाँ पे आंसर क्या होगा देखते हैं। Anaerobic metabolism in the muscle of this sprinter, मतलब स्प्रिंटर में एनारोबिक मेटाबॉलिज्म की वजह से होता है, या फिर anaerobic metabolism in the muscle of the marathon runner, marathon runner में एनारोबिक मेटाबॉलिज्म होने की वजह से होता है, या फिर aerobic metabolism in the muscle of the sprinter, sprinter में एरोबिक मेटाबॉलिज्म की वजह से होता है, या फिर glycolysis in the muscle of the marathon runner. तो इसका राइट आंसर है वो है anaerobic metabolism in the muscle of the sprinter में। स्प्रिंटर के जो मसल होते हैं उसमें क्या होता है, एनारोबिक मेटाबॉलिज्म। मैं बताता हूँ कैसे। आप लोग जानते हैं मसल फैटिक कैसे होता है। मसल फैटिक का होने का मेन रीजन है ड्यू टू प्रोडक्शन ऑफ, ठीक है, production of lactic acid and lack of A T P, lack of A T P. So ये दो कारण के वजह से आप लोगों का मसल फैटिक होता है, पहला चीज। उसके बाद ये लैक्टिक एसिड फॉर्मेशन क्यों होता है, ये भी हमारा क्वेश्चन है। जब ग्लूकोज जब ग्लूकोज आपका इनकम्प्लीट ब्रेकडाउन हो, इनकम्प्लीट ब्रेकडाउन हो तब जाके लैक्टिक एसिड बनता है। अब इनकम्प्लीट ब्रेकडाउन कब होता है, जब ऑक्सीजन नहीं होता, आप लोगों के सराउंडिंग में ऑक्सीजन नहीं होता, या फिर लैक और स्कार्सिटी ऑफ ऑक्सीजन जब होता है तब ग्लूकोज इनकम्प्लीट ब्रेकडाउन करके आप लोगों का लैक्टिक एसिड बनाता है, जिस वजह से पुअर एनर्जी बनता है। एनर्जी जो ए टी पी है उसका प्रोडक्शन भी घट जाता है, क्योंकि उस जो ऑक्सीजन एब्सेंट जो मीडियम में रेस्पिरेशन होता है उसको हम कौन सा रेस्पिरेशन कहते हैं, एनारोबिक रेस्पिरेशन। और एनारोबिक रेस्पिरेशन में आप लोग ए टी पी प्रोडक्शन बहुत कम होता है, और अगर आप पूछोगे कितना तो दो ए टी पी होते हैं जो कि ग्लाइकोलिसिस के होते हैं, क्योंकि बाकी वाला प्रोसेस तो होगा ही नहीं, क्योंकि ऑक्सीजन है ही नहीं। ऑक्सीजन होगा तभी तो जाके आगे बढ़ेगा T C A cycle, E T S होगा, ऑक्सीडेटिव फॉस्फोराइलेशन, तो वो नहीं होता, इस वजह से ये रहा राइट आंसर। उसके बाद देखिए नंबर एट, कोलार्ड। कोलार्ड यानी कोलार जो हमारा जो शर्ट पे भी कोलार वगैरह होता है ना, उसको कल collared flagellated cells that cover large part of the inner chamber of sponges helping water circulation to continue. मतलब कुछ ऐसे सेल के बारे में बताइए जो है कोलार्ड होते हैं, उनके पास कोलार होता है, ठीक है, और उनके पास फ्लैजेला होता है। तो वो सेल का आ, मतलब जो काम क्या है, वाटर को सर्कुलेट करवाना स्पॉन्जेस में, ठीक है। तो वो कौन सा सेल है, पोरोसाइट, कोआनोसाइट, एमीबोसाइट या फिर पिनाकोसाइट। ये क्वेश्चन भी आया है रिपीट, ठीक है, ये क्वेश्चन भी मैंने करवाया है। तो इसीलिए मैं आप लोगों को बताया था कि आप लोग जितना हो सके देखिए, प्रैक्टिस कीजिए। आइदर आप लोगों को सी यू ई टी के मतलब सी यू ई टी के प्लेलिस्ट में मिल जाएगा या फिर CPET ZOOLOGY के मिल जाएगा, क्योंकि मैंने सी यू ई टी में वहाँ पे भी तो लाइफ साइंस है ना, तो आप लोग अगर मतलब थोड़ा सा भी प्रैक्टिस करने के लिए सीयूईटी का भी प्लेलिस्ट देखे होंगे तो आप लोगों को मालूम चल गया होगा, ठीक है। तो इसका राइट आंसर वो है कोआनासाइट। एक्चुअली ये जो कोआनासाइट है ना, ये आप लोगों का एस्कोनोइड मतलब सभी पोरीफेरा में पाया जाता है, स्पॉन्जेस में पाया जाता है, साइकोनॉइड, लिकोनॉइड, वो सभी में, सभी के बॉडी टाइप्स में ये पाया जाता है, ठीक है। इसके पास एक फ्लैजेलम होता है, उसके बाद आप लोगों का सीलिया और फ्लैजेला दोनों में से कोई भी एक हो सकता है, इनर लाइनिंग में होते हैं और इनका काम है वाटर कंडक्शन करवाना, थ्रू ऑस्टियोल में ये लोग वाटर कंडक्शन करते हैं। उसके बाद चलते हैं next question, the coral species that build reefs are known as. Reefs यानी ये जो रॉक्स वगैरह समंदर के अंदर पूरा बहुत नीचे रॉक्स वगैरह होते हैं जिसको कोरल रीफ कहा जाता है। ये एक्चुअली क्या मतलब किससे बने रहते हैं, बिल्ड जो कोरल वगैरह स्पीसीज वो किससे बने रहते हैं, कौन सा स्पीसीज है, सॉफ्ट कोरल से, हर्माटिपिक से, ए एंड बी से या फिर पोलिप से। तो देखिए ये जो कोरल रीफ होते हैं ना, ये दोनों से बने बने होते हैं, सॉफ्ट कोरल से भी हार्ड कोरल से भी, बट यहाँ पे हमारा एक और ऑप्शन दिया है पोलिप, इससे बने रहते हैं, इसका होगा राइट आंसर, ठीक है। उसके बाद चलते हैं next question, rhabdites are present in the cells of the epidermis in. Rhabdites आप लोगों को क्या होता है, कुछ आप लोगों के क्या मतलब एक, एक, एक ऐसे स्ट्रक्चर होते हैं जो पाए जाते हैं एपिडर्मिस में। तो यहाँ पे आप लोगों का कौन से स्पीसीज में पाए जाते हैं, सेस्टोडा में, ट्रिमाटोडा में या फिर टर्बेलारिया या फिर नॉन ऑफ the above. तो आपका राइट आंसर है वो टर्बेलारिया में लारिया में पाया जाता है। तो ये रहा एपिडर्मिस, उनमें कुछ इस तरह का स्ट्रक्चर पाया जाता है, ठीक है। इसको हम कहते हैं, इस तरह का स्ट्रक्चर को रैप्डाइट कहते हैं, रैप्डाइट सेल कहते हैं, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, सिंकाइशियल एपिडर्मिस, ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ये भी मैंने करवाया है सीपेट का। तो उसके बाद देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। सो ये इसका राइट आंसर क्या होगा, syncytial epidermis is the characteristic of which characteristic feature of which of the following organ, Ascaris, Taenia, Nereis या फिर प्रायनोस्पियो। ये इसका राइट आंसर है एस्कारिस लुम्ब्रिकोइड्स। इसको भी मैंने दो तीन बार तो सीपेट के एंट्रेंस में जो प्लेलिस्ट है उसमें किया हूँ, ठीक है। उसके बाद देखिए next question, biodiversity observe to, biodiversity observe किया जाता है कहाँ पे, increase toward the equator, equator में इंक्रीज होता है या फिर decrease towards the equator, equator के रीजन में डिक्रीज होता है, रिमेन अनचेंज या फिर फ्लक्चुएट ड्रास्टिकली अलोंग लैटिट्यूड। तो देखिए ये रहा आप लोगों का अर्थ है, ये इसका इक्वेटर रीजन आप लोग जानते हैं, और इसी इक्वेटर रीजन में हम इसको क्या नाम देते हैं, ट्रॉपिकल रीजन कहते हैं इसको, ट्रॉपिकल, ठीक है, ट्रॉपिकल। उसके ऊपर वाला ये और उसके नीचे वाला ये, इसको हम क्या कहते हैं, टेम्परेट रीजन कहते हैं, और ऊपर वाला को हम आर्कटिक रीजन कहते हैं, ठीक है। यहाँ पे आप लोग कोल्ड होता है और यहाँ पे टेम्परेट में मॉडरेट और ट्रॉपिकल में सबसे बेस्ट लाइट कंडीशन पाया जाता है, जिस वजह से आपका बायोडाइवर्सिटी सबसे ज़्यादा होता है। सो इसका राइट आंसर है increase towards the equator. Equator में आप लोगों को मैक्सिमम बायोडाइवर्सिटी देखने को मिलता है और ऑब्जर्व किया जाता है, ठीक है, क्योंकि वहाँ पे लाइट कंडीशन, टेम्परेचर का सबसे बेस्ट है, ऑप्टिमम है for the growth of organism, whether it may be plant और एनिमल, कुछ भी हो सकता है। उसके बाद which of the following is correct for R selected species. R selected species के लिए इनमें से कौन सा करेक्ट है? पहले तो मैं बताता हूँ, ये जो आर सिलेक्टेड स्पीसीज होते हैं ना, ये बहुत ही जल्दी मतलब क्या करते हैं, रिप्रोड्यूस करते हैं अपने progeny, large number of progeny बनाते हैं, लेकिन इनका जो साइज होता है, इनका साइज बहुत ही शॉर्ट होता है, छोटा होता है, ठीक है। सो इनका ग्रोथ क्विक रहता है, मैच्योर बहुत जल्दी हो जाते हैं, लेकिन इनका साइज क्या होता है, बहुत स्मॉल साइज के होते हैं, साइज ऑफ ऑर्गेनिज्म। और मतलब ये इनका मतलब क्या रहता है, आर टाइप और एक आर सिलेक्टेड और एक के सिलेक्टेड होता है, जस्ट उसका अपोजिट are का अपोजिट के रहता है, ठीक है। सो इसमें ऑप्शन देखते हैं, इनका स्मॉल नंबर ऑफ प्रोजेनी होता है एंड स्मॉल साइज, ये तो अभी मैंने बोला नहीं होगा। Small number of progeny with large size, ये भी नहीं होगा। Large number of progeny with small size, इनका स्मॉल साइज रहता है बट प्रोजेनी नंबर बहुत ज्यादा होता है। सो राइट आंसर ये रहेगा। नेक्स्ट ऑप्शन देखते हैं, large number of progeny with large size, नहीं, ये आप लोगों का के सिलेक्टेड में पाया जाता है, ठीक है। लार्ज नहीं होगा, वहां पे स्मॉल होगा, ठीक है। जस्ट उसका अपोजिट कर दीजिएगा तो वो के के सिलेक्टेड स्पीसीज के लिए एप्लीकेबल होगा। उसके बाद देखिए the Shannon diversity index. Shannon diversity index क्या होता है, takes into account the number of species living in a habitat and their relative abundance, या फिर consider only evenness A and B, या फिर takes into account the number of uh, species living in a habitat. तो Shannon diversity आप लोग diversity index takes into account the number of species living in a habitat and their relative abundance along with evenness. तो ये दोनों के दोनों हो गए, तो हमारा ऑप्शन हो जाएगा ए एंड बी, ठीक है। उसके बाद चलते हैं next question. Lectins are proteins specific to. Lectins जो प्रोटीन होते हैं वो स्पेसिफिक किसके लिए होते हैं? वो एक्चुअली लेक्टिन्स क्या होते हैं जानते हैं? पहले तो ये शुगर होते हैं और कार्बोहाइड्रेट होते हैं, ठीक है। सो यहाँ पे ऑप्शन देख लेते हैं, sugar specific to protein, protein specific to sugar, या फिर enzyme specific to carbohydrate, carbohydrate specific to enzyme. ये वाला ऑप्शन नहीं है, प्रोटीन तो नहीं है, मैंने अभी बताया। ये लेक्टिन्स क्या होता है, कार्बो कार्बोहाइड्रेट बाइंडिंग प्रोटीन्स, ठीक है। सो मैंने शुगर इसको, हाँ ये एक्चुअल में लेक्टिन्स जो होते हैं ये होते हैं प्रोटीन, ठीक है। और ये बाइंड किसके साथ करते हैं, शुगर के साथ। सो ये है शुगर स्पेसिफिक टू प्रोटीन, ठीक है। शुगर ये वाला ऑप्शन होगा ना, हाँ ये वाला ऑप्शन होगा, कंफ्यूज मत होइए। मैंने बताया लेक्टिन, एल्बुमिन, आप लोगों का इंसुलिन, ग्लोबिन, तो मैं एक नाम बताता हूँ, जहाँ पे I N ज़्यादातर मोस्ट ऑफ केसेस में नेम होता है ना, वहाँ पे उसको प्रोटीन कंसिडर किया जाता है। और लेक्टिन आपका एक प्रोटीन है, और ये प्रोटीन किसके साथ बाइंड करता है, कार्बोहाइड्रेट के साथ। सो ऑप्शन बी होगा, ठीक है। कंफ्यूज मत होइएगा, मैंने थोड़ा सा गलत पहले बोल दिया था, शुगर बोल दिया था, लेकिन ये actually protein, lectin, albumin, insulin, keratin, haemoglobin, ये सभी के सभी क्या है, प्रोटीन ही तो है ना। सो ये लेक्टिन प्रोटीन क्या होता है, ये आप लोगों का क्या करता है, बाइंड करता है स्पेसिफिक कार्बोहाइड्रेट के साथ, ठीक है। उसके बाद चलते हैं next question, error free repair of double stranded stranded breaks in D N A occurs by. मतलब डी एन ए में जब भी ब्रेक्स हो डी एन ए के डबल स्ट्रैंडेड में, वो एरर फ्री रिपेयर कैसे होता है, नॉन होमोलोगस एंड जॉइनिंग से, बेस एक्सिजन रिपेयर से, होमोलोगस रिकॉम्बिनेशन से, या फिर मिसमैच रिपेयर से। सो, इसका राइट आंसर होमोलोगस रिकॉम्बिनेशन से होता है। मतलब यहाँ पे क्या होता है ना, एक्चुअली आप लोगों का होमोलोगस रिकॉम्बिनेशन में सिस्टर क्रोमेटिड का जो डी एन ए होता है ना, सिस्टर क्रोमेटिड का जो डी एन ए होता है उसका जो भी डी एन ए स्ट्रैंड होगा उसको एज अ टेम्पलेट ट्रीट करके आप लोगों का रिपेयर मैकेनिज्म होता है। लेकिन ये आ, हमेशा एरर फ्री नहीं रहता, कभी कभार इसमें भी एरर प्रोन हो जाते हैं, मतलब एरर आ जाता है, ठीक है। बट अभी के लिए यहाँ पे आंसर होगा होमोलोगस रिकॉम्बिनेशन से एरर फ्री आप लोगों का क्या होता है, रिपेयरिंग होता है। उसके बाद देखिए, in eukaryotes mismatch repairing repair mechanism is initiated by, eukaryotes में मिसमैच रिपेयर मैकेनिज्म इनिशिएट कौन करता है? Double stranded breaks, strand specific nicks, acetylated D N A strand या फिर मिथाइलेटेड डी एन ए स्ट्रैंड। इसके लिए मैं शायद एक आर्टिकल जोड़ा हूँ, यहाँ पे देखिए लिखा भी होगा provision nick unmethylated strand which serves as the signal direct. मैंने यहाँ पे पॉइंट आउट किया था this findings coupled. तो इसका जो राइट आंसर होगा आप लोगों का आ, ये होगा आप लोगों का, मैं बता दूं राइट आंसर ये है आप लोगों का स्ट्रैंड स्पेसिफिक निक्स, ठीक है। यूकैरियोट में मिसमैच रिपेयर मैकेनिज्म को इनिशिएट कौन करता है, स्ट्रैंड स्पेसिफिक निक्स। तो थोड़ा इसको देख लेते हैं, यहाँ पे ही होगा। Correction of D N A biosynthetic error requires targeting or mismatch repair to the newly synthesized strand uh, at the replication fork, in contrast to E. coli where mismatch repair is directed by the transient absence of adenine methylation sites within newly synthesized D N A. The strand signal that direct replication error correction in eukaryotes have not been identified. However, the function of the hemimethylated uh, strand, the signal in E. coli mismatch repair is provision uh, of a nick on the unmethylated strand which serves as the actual signal that directs the reaction. Similarly, a strand specific, हाँ यहाँ से शुरू हो रहा है। Similarly, a strand specific nick or gap is sufficient to direct mismatch repair in extract of mammalian और Drosophila cell. तो ये आप लोगों का राइट आंसर है, ठीक है। तो आप लोग इसको पॉज करके भी पढ़ सकते हो। उसके बाद next question, the molecular basis of M N blood group system in humans is. M N blood group, M N S, ये सब ब्लड ग्रुप एक एक ब्लड ग्रुप है जानते हैं। तो यहाँ पे molecular basis of M N blood group क्या है, आप लोगों का ऑप्शन है difference in the amino acid sequence of glycophorin, difference in the carbohydrate sequence of glycophorin, difference in the folding pattern of glycophorin या फिर none of the above. So इसका राइट आंसर है आप लोगों का ये जो molecular basis of M N blood group कौन सा है, difference in the carbohydrate sequence of glycophorin का, तब जाके आप लोगों का M N blood group system आता है, ठीक है। उसके बाद चलता है next question, based on the abundance of species in different communities provided below, indicate which of the following statement is true. इनमें से कौन सा स्टेटमेंट ट्रू है? अच्छा, तो आपके पास अभी community one two three four है, चार कम्युनिटी है। कम्युनिटी कैसे बनते हैं? By the group of population. Population का at a given period of time at a given time condition, ठीक है, <clears throat> गिवन एरिया टाइम पीरियड में आप लोगों का <clears throat> बहुत सारे पॉपुलेशन मिलकर कम्युनिटी बनाते हैं। तो हमारे पास चार कम्युनिटी है, हर एक कम्युनिटी में चार स्पीसीज है, species A, species B, species C, species D, और उसमें आप लोग स्पीसीज ए में number of species, number of species, ये सब मेंशन किया गया है। तो यहाँ पे हमें पूछा गया है based on the abundance of species in different communities provided below indicate which of the statement is true। अच्छा, इनमें से कौन सा स्टेटमेंट ट्रू है देखते हैं। Community one has highest diversity, diversity समझते हैं ना, डिफरेंट वेराइटी ऑफ स्पीसीज होंगे, लेकिन सभी में चार चार हैं, देख पा रहे हैं। लेकिन वहां पे हमें डाइवर्स कैसे कैसे मिलेगा, जहाँ पे टोटल नंबर ऑफ पॉपुलेशन ज़्यादा रहेंगे, ठीक है। तो इसका हम काउंट करेंगे, पहले वाले में कितना पॉपुलेशन है थोड़ा देख लेते हैं, सेवेंटी टेन टेन टेन, आप लोगों का ये हो गया हंड्रेड, ठीक है, सेवन प्लस थर्टी, इसमें हंड्रेड स्पीसीज है। कम्युनिटी टू में फिफ्टी फिफ्टी फिफ्टी, आप लोगों का टू हंड्रेड स्पीसीज है। उसके बाद देखिए कम्युनिटी थ्री में थर्टी थर्टी थर्टी, आपका वन ट्वेंटी हो गया, ठीक है। और कम्युनिटी फोर में थर्टी फाइव फोर्टी फिफ्टी, ये हो गया फिफ्टी। तो इनमें से सबसे ज़्यादा स्पीसीज किसमें है, कम्युनिटी टू में, लेकिन सभी के सभी के पास चार पॉपुलेशन है, देख पा रहे हैं। पॉपुलेशन क्या होता है, ग्रुप ऑफ स्पीसीज। तो ये भी एक पॉपुलेशन हो गया, ये भी एक पॉपुलेशन, ये भी एक पॉपुलेशन, ये भी, ये सभी के सभी पॉपुलेशन। अब statement community one has highest diversity, one में तो सौ है, नहीं है, ये गलत है। All four community have same diversity, ये भी नहीं है, क्योंकि किसके पास सौ है, किसके पास दो सौ है, किसके पास वन ट्वेंटी है, किसके पास फिफ्टी है। उसके बाद diversity of community two is more than community three, two में दो सौ है, more than community three, yes more than तो है, ये तो सही है। कम्युनिटी थ्री का मोर देन है कम्युनिटी वन से, कम्युनिटी वन में सौ है, ये भी सही है। और कम्युनिटी वन का कम्युनिटी फोर से सही है, ये वाला सही है। और फोर को भी देख लेते हैं, फोर में क्या दिया है, diversity of community two is equal to community three. Community two में हमें टू हंड्रेड मिला था, कम्युनिटी थ्री में हमें वन ट्वेंटी मिला था, तो ये गलत है, ठीक है, हमारा राइट आंसर सी होगा। उसके बाद चलते हैं next question, wild life protection act nineteen seventy two, protect endangered species of wild animals and plants, prevent trade, allow poaching, all of the above. देखिए वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट आप लोगों का कभी भी ये सभी को अलाउ नहीं करेगा, तो ऑल ऑफ the above तो नहीं होगा, ठीक है। उसके बाद protect endangered species of wild animals and plant, ये तो सही है। Prevent trade, allow poaching, poaching भी अलाउ करता है, लेकिन उसके लिए थोड़ा सा क्राइटेरिया कंडीशन है, ठीक है। तो इसके लिए आप लोगों का दो आंसर प्रोबेबल बन सकते हैं, लेकिन मैं आप लोगों को एक आर्टिकल दिखाना चाहूँगा। यहाँ पे आप चाहो तो इसको थोड़ा जूम करके पढ़ लीजिएगा कि लिखा भी गया, hunting and poaching are prohibited under the act with exception. Exception है कुछ, यहाँ पे कुछ आप लोगों को शेड्यूल दिया गया है जो आप लोग पढ़ पाएंगे, पढ़ेंगे तो यहाँ पे अलाउ किया गया है। किस केस में आप लोगों का अगर यहाँ पे देख सकते हैं हंटेड एनिमल अगर डिजेबल हो गया है, डिजीज हो गया है, तब उसको आ, मतलब पोचिंग या फिर हंटिंग के लिए अलाउ किया जा सकता है, ठीक है। तो एक्सेप्शन केस में ये चीज़ को किया जा सकता है, आप पॉज करके पढ़ लेना, ठीक है। तो यहाँ पे मैं मेरे हिसाब से अलाउ पोचिंग होगा राइट आंसर, ठीक है। प्रिवेंट ट्रेड रुक एक सेकेंड, यहाँ पे ऑल ऑफ the above हो सकता है क्योंकि देखिए प्रोटेक्ट एंडेंजर्ड स्पीसीज ये तो है, साथ में प्रिवेंट ट्रेड को प्रिवेंट करता है, अलाउ पोचिंग होता है, हाँ तो ऑल ऑफ the above होगा क्योंकि पोचिंग भी एक्सेप्शन केस में अलाउ किया गया है, ठीक है। इसका राइट आंसर ये होगा। Arribada refers to, arribada refers क्या कहता है? एरिबेडा एक स्पेनिश टर्म है, ठीक है, स्पेनिश टर्म है जिसका नाम है एराइविंग ऑफ सी, ठीक है, arriving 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 of sea, ठीक है। तो इसमें क्या होता है ना, जो ओलिव रिडल टर्टल होते हैं वो आते हैं, नेस्ट बनाते हैं और एग ले करके फिर से वापस चले जाते हैं, उसको ही हम कहते हैं एरिबेडा, ठीक है। तो हमारा फर्स्ट वाला ऑप्शन राइट होगा, mass nesting of olive ridley turtle. Dance of ritual peacock ये नहीं है, मूवमेंट ऑफ डॉल्फिन ये नहीं है, नॉन ऑफ the ये भी नहीं है। चलते हैं next question. Two mutant with white eyes, मैंने इसको क्रॉस किया था और मैंने ये इसके बेसिस पे किया, मतलब इसका आंसर बताया हूँ। नाइन is to seven दिया गया है, तो इसका जो मैंने आंसर निकाला था वो है mutation in the parents are non allelic, जो जो कि मैं कॉम्प्लीमेंटरी जीन के ऊपर बेस्ड करके बताया हूँ, कॉम्प्लीमेंटरी। हालांकि आप इसको थोड़ा सा प्रैक्टिस कर लीजिएगा, देखिएगा और मुझे इसका राइट आंसर बताएगा। मैंने इसको और ज़्यादा क्रॉस नहीं किया है, मैंने सिर्फ इसका मतलब इस, मतलब रेशियो देख के ये डिटरमाइन किया हूँ कि ये नॉन एलेलिक म्यूटेशन वाला पेरेंट हो गया, ठीक है। उसके बाद चलते हैं next question. Antigen antibody reaction detected by a precipitate formation on an agar gel is. Antigen antibody reaction को एक प्रेसिपिटेट में मतलब किया जाता है, उस मेथड को क्या कहते हैं अगर जेल में जो होता है, immuno diffusion assay, immuno precipitation assay, immuno aggregation assay या फिर नॉन ऑफ the, उसको कहा जाता है इम्यूनो प्रेसिपिटेशन एसे, ठीक है। जहाँ पे एक सेमी सॉलिड मीडिया लिया जाता है अगर या फिर अगरोज को, जहाँ पे एंटीबॉडी और एंटीजन का रिएक्शन को मतलब डिफ्यूज करके उनका रिएक्शन करवा करवाया जाता है, ठीक है, उसी को कहा जाता है इम्यूनो प्रेसिपिटेशन एसे। चलते हैं next question. The reaction that lead to the formation of amino acid from T C A cycle intermediates are. So कौन सा रिएक्शन है जहां पे अमीनो एसिड बनता है? Carboxylation, isomerization, transamination, none of the. वो है राइट आंसर ट्रांसएमिनेशन से आप लोगों का क्या बनता है? एमिनो एसिड्स, ठीक है। ट्रांसएमिनेशन क्या होता है? यहाँ पे अमीनो ग्रुप अमीनो एसिड से, मतलब ये अमीनो एसिड है, इसका अमीनो ग्रुप को ट्रांसफर किया जाता है टू कीटो एसिड, ठीक है, to to keto acid, keto acid, ठीक है, with formation of new amino acid and a new keto acid, ठीक है, इसका राइट आंसर है। उसके बाद चलते हैं next question, match the following. इसका मतलब मैं मैचिंग करवा दे रहा हूँ। ये होगा आप लोगों का रिसेप्टर जाके रिसेप्टर टायरोकाइन टायरोसिन काइनेज बाइंड होगा, मतलब ये किसके साथ रिलेटेड? रिसेप्टर इंसुलिन सिग्नल के साथ। उसके बाद सी जी एम पी आप लोगों का आ, मतलब ये रिलेटेड है receptor C receptor guanylyl guanylyl cyclase, ठीक है, ग्वानिल साइक्लेज के साथ। उसके बाद जी ए पी रिलेटेड है आप लोगों का इनएक्टिवेशन ऑफ जी प्रोटीन करने के लिए, और न्यूक्लियर रिसेप्टर ये अलाउ करता है थायराइड हार्मोन के लिए। सो, क्या हुआ, M four M four sorry M two हुआ ना, हाँ एम टू एम टू तो ए भी है बी भी है। उसके बाद सी जी एम पी हमारा किस में किसके साथ है, फोर एन फोर मतलब ए भी है बी भी है, ए भी है बी भी है। उसके बाद जी ए पी आपका ओ वन हो गया, ओ वन मतलब ये पहला वाला ऑप्शन है, ठीक है, पहला वाला ऑप्शन राइट आंसर। उसके बाद चलते हैं next question. Methemoglobinemia is caused by the drinking of water contaminated with. Methemoglobinemia को बहुत फेमस नाम दिया गया है blue baby syndrome, blue baby syndrome. और ये किसके वजह से होता है, ये होता है नाइट्रेट के एक्सेस नाइट्रेट ड्रिंकिंग वाटर में आने से, ठीक है, जहाँ पे ऑक्सीजन का जो बाइंडिंग होता है ना वो पूरा मतलब मतलब क्या होता है ग्लूटिनाइज हो जाता है, जहाँ पे आप लोगों को एक बहुत बढ़िया चॉकलेट कलर का, चॉकलेट ब्राउन कलर का ब्लड देखने को मिलता है, चॉकलेट ब्राउन कलर ब्लड देखने को मिलता है, चॉकलेट ब्राउन कलर ब्लड, ठीक है। उसके बाद चलते हैं next question. In chi square test what will be the degree of freedom, degree of freedom for a contingency table consisting of three rows and two column. So आपके पास अभी काई स्क्वायर टेस्ट करना है, डिग्री ऑफ फ्रीडम निकालना है। आपके पास ऑप्शन में मतलब आपके अवेलेबल क्या है, आपके पास थ्री रो है टू कॉलम है। फॉर्मूला भी मैं बता दूं, ये रहा आप लोगों का फॉर्मूला डिग्री ऑफ फ्रीडम को काउंट करने के लिए, मतलब कैलकुलेट करना है D F equal to R minus one into C minus one. R है आपका नंबर ऑफ रोज और सी है आपका नंबर ऑफ कॉलम्स। तो देख लेते हैं रोज कितना है, रोज है तीन और कॉलम है दो। तो आप लोगों का क्या हुआ, यहाँ पे आप लोगों का थ्री माइनस वन इंटू आपका कॉलम था दो, so two minus one is equal to आप लोगों का ये हो गया टू इंटू वन, तो आपका आंसर हो जाएगा टू, ठीक है। सो इसका राइट आंसर हो गया टू। उसके बाद चलते हैं next question. When ligand gated ion channels open, ions move through this channel under the influence of ligand ligand gated uh, ion channel में uh, ions किसके बेसिस पे मूव करते हैं, ठीक है, किसके इन्फ्लुएंस में, electrical field of the membrane potential only, concentration gradients of the ion only, combined influence of the electrical field of the membrane potential, या फिर metabolic pump for the moving of ion. Pump तो नहीं होगा, पंप तो एक्टिव का हो गया, लेकिन यहाँ पे क्या होता है देखिए, यहाँ पे मैंने देखा था इसका कोई भी आंसर नहीं है पर्टिकुलरली इसमें, इसमें मुझे ए भी लग रहा है और सी भी लग रहा है, ठीक है, क्योंकि कॉन्सेंट्रेशन ग्रेडियंट के साथ तो ये इन्फ्लुएंस होकर आपका गेटेड आयन नहीं चलता, ठीक है, लिगेंड गेटेड आयन नहीं चलता, ये आप लोगों का इलेक्ट्रोकेमिकल ग्रेडियंट से चलता है, इलेक्ट्रोकेमिकल ग्रेडियंट के साथ, इलेक्ट्रोकेमिकल और साथ में बाइंडिंग ऑफ लिगेंड, लिगेंड जब आप लोगों का बाइंड करता है ना तब जाके ये आप लोगों का आयन चैनल ओपन होता है। यानी कि मान लीजिए ये एक गेट है, ये एक गेटेड आयन है, गेटेड आयन चैनल है, यहाँ पे आके जब आप लोगों का कौन बाइंड होगा, लिगैंड बाइंड होगा, तब जाके ये ओपन होगा और आयंस मूव करेंगे। तो ये डिपेंड करता है इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रोकेमिकल ग्रेडियंट के ऊपर, हालांकि ऑप्शन नहीं है। तो ये वाला मुझे थोड़ा लग रहा है electric field of the membrane potential, और ये वाला भी लग रहा है, और ये ज़्यादा लग रहा है थोड़ा सा, आप लोग इसको भी चेक कीजिएगा, ठीक है। उसके बाद देखिए, क्योंकि देखिए आप लोगों का सीपेट में दो साल जो भी मैंने चेक किया हूँ उसमें आ, कोई कोई जगह पे तो क्वेश्चन का आंसर भी नहीं दिया गया, ठीक है, इसीलिए आप लोग इस बार भी शायद ऐसा कुछ हो सकता है, देखते हैं आंसर किया रिलीज होने के बाद। उसके बाद देखिए neural modulation frequent frequently works by second messenger that activate dash dependent kinases to phosphorylated protein. मैंने इसका आर्टिकल रखा है, नहीं रखा है, तो इसका जो राइट आंसर है वो है सी ए एम पी, ठीक है, C A M P dependent kinases to phosphorylated protein, जो कि न्यूरल मॉड्यूलेशन फ्रीक्वेंटली होने के लिए सेकेंड मैसेंजर एक्टिवेट करता है। उसके बाद देखिए stem cell that can differentiate into all cell lineages is, कौन सा स्टेम सेल है जो कि सभी सेल को डिफरेंशिएट करके मतलब बना सकता है, adult stem cell, embryonic stem cell, progenitor cell और मेगा कैरियोसाइट। सिंपल है, एम्ब्रियोनिक स्टेम सेल, ठीक है। आ, उसके बाद देखिए in regard to the cross bridge power stroke is, it is true that cross bridge power stroke, यानी कि ऑप्शन देख लेते हैं। In concentric contraction the cross bridge power stroke pulls the actin filament towards the center of the sarcomere causing sarcomere shortening, ये सही है, ठीक है। In eccentric contraction the cross bridge power stroke pushes the actin filament away from the center, ये भी सही है। तो हमारा ऑल ऑफ the above का आ गया है। उसके बाद देखिए isometric contraction, the cross bridge power stroke pulls the actin filament straight down preventing shortening और लेंथनिंग, ये भी सही है। तो हमारा ऑल ऑफ the above. देखिए कॉन्सेंट्रिक कॉन्ट्रैक्शन क्या होता है, जहाँ पे मान लीजिए मसल का बात कर रहा हूँ, आप लोग हैंड को जब फोल्ड कर रहे हो, ये आप लोगों का कॉन्सेंट्रिक कॉन्ट्रैक्शन हुआ, मतलब शॉर्टनिंग ऑफ आपका सार्कोमियर शॉर्टन हो गया यहाँ पे। उसके बाद एक्सेंट्रिक मतलब इसको आप लोग क्या कर रहे हैं, मसल को आप लोग स्ट्रेच कर रहे हो, जहाँ पे आप लोगों का filament away from the centre हो गया। उसका आइसोमेट्रिक में आप लोग फोर्स जनरेट कर रहे हो बिना मसल को मूवमेंट किए हुए, ठीक है, तो उसको हम कहेंगे आइसोमेट्रिक। तो यहाँ पे सभी के सभी आप लोगों का होगा ट्रू। उसके बाद देखिए वाल्डेयर रिंग is है, वाल्डेयर रिंग एक तरह का क्या है, primary lymphoid organ, secondary, tertiary या फिर गट एसोसिएटेड लिम्फोइड ऑर्गन। तो मैंने यहाँ पे ड्राइंग भी अटैच किया हूँ, ये रहा, ये आप लोगों का क्या है वाल्डेयर रिंग, एक तरह का आप लोगों का ये रहा रिंग, ठीक है, और ये आप लोगों का है secondary lymphoid organ S L O, याद रखिएगा, ठीक है, जो कि है टॉन्सिल के साथ, मतलब टॉन्सिल भी आते हैं सेकेंडरी लिम्फोइड ऑर्गन में, टॉन्सिल। तो ये किस किस को लेके बना है Waldeyer ring, nasopharyngeal tonsil, tubal tonsil, palatine tonsil और लिंगुअल टॉन्सिल, ये चारों को मिलाकर बना है वाल्डेयर रिंग, और ये एक सेकेंडरी लिम्फोइड ऑर्गन में आते हैं टॉन्सिल। उसके बाद देखिए next phylogenetical the oldest antibody, phylogenetical कौन सा ओल्डेस्ट है, I G M, I G A, I G D, I G G. आप लोग राइट आंसर है आई जी एम है सबसे ओल्डेस्ट एंटीबॉडी और फर्स्ट फॉर्म एंटीबॉडी।
Peptide binding cleft और group class two M H C molecule is formed by. Peptide binding cleft कैसे बनता है? Alpha one and alpha two domain से, alpha one and beta one domain से, beta one and beta two, या फिर beta two microglobulin and alpha one. Sir right answer है ये दो डोमेन से बनता है, वो है alpha one and beta one domain से। उसके बाद देखिए the decrease in response to repeated और कंटिन्यूस स्टिमुलेशन is called. मतलब एक स्टिमुलेशन है जो बार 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 आने के बाद क्या होता है, उसको बॉडी और ज़्यादा मतलब रिस्पॉन्ड ही नहीं करता, उसको हम क्या बोलेंगे? इंस्टिंक्ट बोलेंगे, मैच्योरेशन बोलेंगे, हैबिचुएशन बोलेंगे या इम्प्रिंटिंग। सो अगर आप लोग कॉमन सेंस अप्लाई करें इसका राइट आंसर हैबिचुएशन, मतलब आप हैबिचुएटेड हो गए उसी स्टिमुलस को बार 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 देखते हुए। मतलब मान लीजिए एक खाना खाते हैं, आपको बार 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 खाने के बाद आप उसके अगेंस्ट में कुछ रिएक्ट नहीं करेंगे, कुछ आप रेस्पॉन्ड नहीं करें, उसको हम हैबिचुएशन कहते हैं। तो thanks for watching this video, like share subscribe जरूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट वाले वीडियो में।